अगर हम मिक 21 को साइड में रखकर बाकी फाइटर जेट्स को देखें तो नॉर्मली उनकी लेंडिंग स्पीट 200 किलोमेटर पर आवर के आसपास होती है और लगबग इसी स्पीड पर एरोपलेन भी लेंडिंग करते हैं लेकिन अगर आपने नोटिस किया होगा तो कुछ फाइटर जेट्स में ड्रेक सूट्स लगे होते हैं पर बारी बर कम एरोपलेन्स में इनका इस्तेमाल नहीं होता मगर क्यूँ? मैं नहीं बताऊंगा अब ऐसा क्यूँ है? तो देखिए फाइटर जेट्स बहुती मुस्किल कंडिसन में लेंडिंग करने के लिए डिजाइन होते हैं और अगर इनके रन्वे पर पानी या फिर बरफ जमा हो तो ऐसी कंडिसन में इनके ब्रेकिंग सिस्टम के फैलोने के चांसे ज्यादा होते ह कुछ इस तरह से अब इनी प्रोब्लम्स को काउंटर करने के लिए ड्रेक सूट्स की मदद ली जाती है जो फाइटर जेट्स को सलोडाउन करने के साथ साथ उन्हें रन्वे पर सीधा रखते हैं ताकि वो फिसल कर इधर उधर ना चले जाएं